हाथी गोड़ा पाल की जैकन या लाल की जी हाँ फ्रेंस मैं एक सी क्रिस्चन मोसो मनाने के लिए एक नहीं दो नहीं तीन तीन मंदिरों में गई बहुत ही मनोरम द्रिश्य देखा मैंने फ्रेंस आप यकीन मानो देखकर बहुत ही आनन से मन भर गया तो फ्रेंस आप सब भी देखने के लिए तैयार रहो एक नहीं दो नहीं तीन तीन मंदिरों की जाकियां तो फ्रेंस चलिए देखते हैं सबसे पहले मैं आपको जो दिखाती हूँ हमारे क्रिश्न कनहिया बाके बिहारी ये आप देख सकते हो फ्रेंस ये मुझे शाम मंदिर में क्रिश्न कनहिया नंदल के गोपाला मिले तो फ्रेंस आप सबसे पहले मैं आपको पहला मंदिर जो दिखा रही हूँ वो है हमारे देवर ये सहर का सत्यनायार मंदिर जहां पर बहुत ही बहुत ही अच्छी जाकी सजी है आप मदिर एकदम बहुत ही सुंदर लग रहा है पहुत ही जादा सुंदर लग रहा है आप मदिर देख सकते हो लिख़ा है भगवाल तो चलिए अंदर चलते हैं बगवाल तो चलिए अंदर चलते हैं भगवान के आप देख सकते हो कितना खुबसूरत लग रहा है मंदिर मैं तो यहाँ पे हर साल आती हूँ फ्रेंस चलिए आपको भी इस साल मौका मिला है मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंस मैं तो देख के बहुत ही अच्छा लगता है यह सब उमीद करती हूँ आप सबको भी यह सब देख कर बहुत आनंद आएगा फ्रेंस तो फ्रेंस आप देख चुक्तों यहाँ पे भजन किर्टन हो रहे थे फ्रेंस लेकिन मेरी आवाज आप तक नहीं आती इसलिए मैं पूरी डेकुरेशन दिखा रही हूं मंदिर की फ्रेंस यह मंदिर बहुत छोटा है बहुत बड़ा नहीं है लेकिन इसको बहुत ही खुबसूरत तरीके से सजाये जाता है फ्रेंस और एक चीज़ और मैं बताने मैं तीज के ब्रत में भी यहीं पे आती हूं फ्रेंस क् तो चलिए आप देखिए भगवान के दर्शन कर लिए फ्रेंस बहुत अच्छा इस तरह तस्वीर लगी हूई है फ्रेंस चलिए आप देख सकते हैं यहां पे भजन किर्टन हो रहा है फ्रेंस तो चलिए फ्रेंस मैं आपको दूसरे मंदिर का दिखाती हूं यह यह आप द निन डिखाती हूं श्याम मंदिर के बाबा का शिंगार आप देखे जैसा मैं ने आगया कि आज मैं तीन- Product मंदिर के शहर कराने वाली हूँ देख सकते यह स्याम बाबा का सिंगार अद्भुत मैं बहुत खुम्षूरत बहुत ही अच्छा और आप देख सकते हैं यहां पे बेंकेडेश मंदिर में कैसे जूला जूलाए जा रहा है आप देख सकते हैं फ्रेंट्स कितना अच्छा लग रहा है ना फ्रेंट्स भगवान की जाकिए ऐसे मनोरम द्रिश् moles मन को आनन से भर देते हैं फ्रेंट्स इसलिए अगर कभी भी ओसर मिले तो उसे छोड़ना नहीं चाहिए फ्रेंट्स जरूर आनन देना चाहिए ऐसे मनुरम दिश्रे का तो फ्रेंट्स यह मैं आपको वेंकेटेश मंदिर का ही दिखा रही हूँ आप देख सकते हैं कितनी भीड़ हैं यहां पे बहुत ज्यादा भीड़ थी अभी बाहर भी बहुत सारे लोग हैं फ्रेंट्स सब लोग फोटो क्लिक कर रहे थे वीड़ो बना रहे थे फ्रेंट्स चारों तरह भजन किर्तन की धूम थी बहुत ही अच्छा लगने वाला है फ्रेंट्स आपको यह तो फ्रेंट्स उमीद करती हूँ यह जनमाशनी व्लॉग आपको पसंद आया हो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कमेंट शेयर जरूर करें अगर अभी तक आपने मेरे च मंदिर जिसे तीरुपदी बाला जीवी मंदिर कहते हैं का फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स स्रीकेट्स जद्मोस्तों की हार देखें